नमस्कार दोस्तों और किसान भाईयों इंडियान इलेक्ट्रिकल स्टेशन रोड राइपूर की यूटिव चैनल में आपका स्वागत है ट्राक्टर के साथ में लगने वाला जमीन के उबढ़ावण मिट्टी को जल्दी से सुधारने वाला आपके समय बचाने वाला किलस्कर ओईल इंजिन लिमेटर का ये रोटो हेटर मेशिन के बारे में आज जानकारी देने जा रहा हूं किसी भी फसल की कटाई के बाद जैसे धान, गन्ना, कपास और केले की फसल के अवसेश को हटाने के लिए तथा उथल पुथल जमीन को समतल करने के लिए केम डबलू एगरी मेकानाईजेशन किलस्कर ओईल इंजिन लिमिटर खड़ की पुने द्वारा बनाये गया ये ट्राक्टर मौंटर लोटो हेटर मशिन कम खर्चे में चले जादा बचत जादा कमाई जादा होती है दोस्तो फसल कटाई के बाद खेतों की जुताई बड़ी मुश्कील का काम होता है बिचारा अकेला किसान भाई दो बेलों के साहरे जमीन के मिट्टी को मुलाइम करने के लिए पुरा दिन लगा देता है दोस्तों किसान की यह कठिनाई देखते हुए एक किलोसकर कमपनी का रोटोएटर खेत की उबढखावण मिट्टी को एक ही चक्कर में भुरुरी परत्चे से तैयार कर देता है जिसमें बीच को उगने और बढ़ने की रुकावट नहीं होती है किसान चाहे टेकनिकल हो या नॉन टेकनिकल सभी को मुलायम मिट्टी का धरकार होता है दोस्तों पारमपरिक पध्धती में खेतों की जुताई बड़ी मुश्किल का काम हुआ कर दा था खेतों की यही जुताई का काम और किसानों की कठिनाई को देखते हुए किलस करिशी आधुनी की करण बाइग्यानिकों ने रोटोवेटर मेशीन का डिजाइन किया बस ट्राक्टर के पिछे लगने वाला ट्राक्टर माउंटर रोटोवेटर पूरा खेत को एक ही दिन में एक ही चक्कर में उवड़ खावड मिट्टी को एक भुरबुरा परत जैसी तयार कर मिट्टी को उपजाव बना देती है जिसमें बीज को उगने और बढ़ने के लि लिटर कैपासिटी वाला मल्टी स्पीड ग्यार बॉक्स के साथ 380 कीजी CME 1500 मौडल 424 कीजी 1800 मौडल और 470 कीजी में 2100 का ये मौडल मिलता है दोस्तों 36 पीस एल टाइप ब्लेड के साथ CME 1500 मौडल के लिए 45-50 HP पावर ट्राक्टर की जरूरत होता है इसकी साइज है 1650 mm गुने 990 mm गुने 980 mm है दोस्तों सही साइज होने के कारण आपकी खेतों की किसी भी मौड पर घुमाया जा सकता है कम समय और कम खर्चे में आपना खेतों को बुआई के लिए प्रस्तुत किया जाता है दोस्तों किलोसकर का ये रोटोवेटर इंडियान इलेक्ट्रिकल स्टेशन रोल्ड राइपूर में मिलता है दोस्तों हाँ किसान भाईयों जब ट्राक्टर सही चुना तो रोटोवेटर भी सही चुनो सिरीफ और सिरीफ किलोसकर का यूनिवेटर चुनो